दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में इसी एस टी टेन सीरीज के जो मैच नंबर पंद्रह खेला जाएगा S W U versus M T D के दरमियान में। इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स, और S W U M T D के जितने भी प्लेयर्स हैं सबका बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। कौन से खिलाड़ी गाइस यहाँ पे एमटीडी के टीम की तरफ से आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट डाउन पे खेलते हुए नजर आएंगे। दोस्तों जितने भी प्लेयर्स हैं सबका बैटिंग ऑर्डर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि इस सीरीज के खेले गए मैचेस में सबसे बेहतरीन परफॉर्म कौन से खिलाड़ी ने किया है और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं इस मैच के लिए। फ्रेंड्स दोनों ही टीमों के जितने भी प्लेयर्स हैं सबका बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी बेस्ट चीज बताऊंगा, जिससे आप यहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार टीम आप तैयार कर सकते हो। कौन से ग्राउंड पे मुकाबला होगा और यहाँ का पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, कौन से टीम के जीतने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, उस टीम से अगर आप चाहो तो ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ी को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, कौन से बॉलर को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है, सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आज आपको देने वाला हूं इस वीडियो में इस मैच का। तो फ्रेंड्स अगर आप इस मैच में एक बेहतरीन टीम क्रिएट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल रहने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना ताकि इस मैच का आपको पूरी डिटेल्स मिल पाएगा और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओगे। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि आने वाले जितने भी मैचेस हैं सबका आपको इस प्रकार अपडेट मिलता रहेगा। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे आफ्टर टॉस फाइनल टीम दे दिया जाता है और आप देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा यूजर ने ज्वाइन कर लिया है। ये ग्रुप बिल्कुल फ्री है। अगर आप यहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के फाइनल टीम पाना चाहते हो आफ्टर टॉस तो इसका लिंक आपको दो जगह मिल जाएगा। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया गया है, साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे comment बॉक्स पहला comment में भी पिन कर दिया गया, आप वहां पे भी क्लिक करके ईजी हमारे ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। तो जल्दी से ज्वाइन कर लो गाइस, अगर फाइनल टीम चाहते हो, अपडेट किया हुआ टीम चाहते हो तो उम्मीद करते हैं आपने ज्वाइन कर लिया होगा। ये ग्रुप बिल्कुल फ्री है और आपकी हेल्प करने के लिए बनाया गया है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ेंगे और शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे मैच वेन्यू से। गाइस ये जो मैच है मरसा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मुकाबला होगा और यहाँ का पिच देखेंगे तो बैट्समैन के लिए काफ़ी बढ़िया पिच है गाइस, बैट्समैन को काफ़ी सपोर्ट मिल रहा है। तो गाइस अगर आप चाहो तो ज़्यादा से ज़्यादा मेन बैट्समैन को ले सकते हो जो काफ़ी बढ़िया अभी तक परफॉर्म करते हुए आ रहे हैं इस मैच में। हालांकि बॉलर्स ने भी काफ़ी कमाल के विकेट निकाले हैं, खास करके पेस बॉलर ने बढ़िया विकेट निकाले हैं गाइस। तो अगर आप चाहो तो पेस बॉलर को ज़्यादा से ज़्यादा इस मैच में अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। लेकिन एक एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखा जाए लास्ट के कुछ मैचेस के बेसिस पे तो यहाँ पे नब्बे के आसपास फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर आपको देखने को मिल सकता है इस ग्राउंड में इस मैच में। लेकिन टीम विनिंग चांसेस की बात करेंगे तो फ्रेंड्स दोनों ही टीम हालांकि गाइस बराबरी का ये मुकाबला होगा, लेकिन एमटीडी के टीम थोड़ा ज़्यादा स्ट्रांग है।
तो इस टीम से अगर आप चाहो तो ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ी को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ेंगे और S D S W U के खेले गए दो मैचेस को अगर देखेंगे फ्रेंड्स, तो गैस पहला मुकाबला जो है सुपर किंग्स के खिलाफ हुआ था S W S W U का, और वहीं जो गैस देखा जाए पहला मैच का रिजल्ट तो सुपर किंग्स यानी कि गाइस यहाँ पे देखेंगे एस एस यू के के टीम के बारे में गाइस, तो यहाँ पे 140 रन का टारगेट सेट किया था सुपर किंग्स इनके ओपोनेंट्स टीम ने, लेकिन एस डब्ल्यू यू के टीम ने गाइस इस रन को चेज नहीं कर सका था, देख सकते हो। और बहुत ही बड़े गाइस यहाँ पे स्कोर से पहला ही मैच जो गाइस एस डब्ल्यू यू की टीम ने लॉस किया था 140 और यहाँ पे देख सकते हो गाइस 63, यानी कि देखेंगे तो ये जो गाइस फिफ्टी परसेंट तक ही चेस कर सके थे, फिफ्टी परसेंट भी नहीं कहा जा सकता इसको, और पहले मैच में बहुत ही बुरी तरीके से गाइस लॉस करते हुए आ रहा है। लेकिन सेकंड मैच में अगर देखेंगे तो सुपर किंग्स ने वापस से पहले बल्लेबाजी किया और 107 रन का टारगेट सेट किया, लेकिन एस एस डब्ल्यू यू के टीम ने गाइस 79 रन तक ही चेस कर सका था और यहाँ पे भी लॉस हुआ है। ओवरऑल देखेंगे तो दो मैचेस खेले हैं और दोनों मैचेस में लॉस करते हुए आए हैं। यहाँ पे जो आपको ओपन करते हुए दिखेंगे इमरान अमीर जो कि टीम का ओपनर बल्लेबाज है, और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। क्यों रहेगा, चलिए मैं आगे आपको समझाता हूँ। ये ओपन करते हुए दिखेंगे, पहले मैच में ओपन किया था, चार रन बनाए थे, बहुत जल्दी आउट रहा था, लेकिन बॉलिंग करते हुए दिखे थे पूरे ओवर की गेंदबाजी में इस बंदे ने गए बारह रन खर्च किए थे, विकेट नहीं निकाल पाए थे इमरान भाई ने। उसके बाद फिर गाइस इन्होंने 50 रन का पारी खेला था दूसरे मैच में, इसमें 28 रन खर्च किए थे पूरे ओवर में, एक विकेट इनको मिला है। टीम का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, देख सकते हो गाइस काफ़ी बढ़िया यहाँ पे गाइस खेले हैं अभी तक दो मैचेस में। पहला मैच में थोड़ा जल्दी आउट हुआ, हुआ था, स्टेट्स कुछ खास नहीं था पहले मैच में, लेकिन दूसरे मैच में जिस प्रकार बैटिंग और बॉलिंग से इस खिलाड़ी ने वापसी किया है, इनका परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार हो सकता है इस मैच में भी, और यही वजह है कि हम लोग गाइस कैप्टनसी के लिए इमरान भाई के साथ जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ पे सेकंड खिलाड़ी के बारे में बात करेंगे अनिल के बारे में, तो ये टीम का सेकंड डाउन का खिलाड़ी है। पहले मैच में 36 रन बनाए थे, दूसरे मैच में गाइस उन्होंने दो रन बनाए हैं। ये भी खिलाड़ी देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा सेफ रहेगा कि वो टीम का सेकंड डाउन का खिलाड़ी है और इंपॉर्टेंट रहेगा। पहले मैच में काफ़ी बढ़िया पारी खेला था, इस हिसाब से देखेंगे तो दोनों ही गाइस स्टार्टिंग के खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। लेकिन अटर अभी के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, तो ये खिलाड़ी का स्टेट्स आपके सामने है। इन्होंने गाइस थर्ड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच में तीन रन, दूसरे मैच में गाइस एक रन का पारी खेले, काफ़ी वीक प्रदर्शन किए हैं। तो इसको मेरे हिसाब से फिलहाल ड्रॉप करो, अगर लेना चाहते हो तो ओनली ग्रैंड लीग में ट्राई करना। स्मॉल लीग में गाइस काफ़ी रिस्की रहने वाला है ये बंदा। बाकी तनवीर अहमद जो कि गाइस पहले मैच में टीम से इनको ड्रॉप किया गया था, दूसरे मैच में ओपन करते हुए ये बंदा फ्लॉप रहे थे। देख सकते हो यहाँ पे स्टेट्स कुछ खास रहा नहीं था, ओपन करते हुए दिखे थे, ये अच्छी बात है, एक ही मैच खेला है। इस हिसाब से देखा जाएगा तो इस खिलाड़ी को ट्राई कर सकते हो, ओपनर बल्लेबाज है, हो सकता है इस मैच में भी ओपन करेंगे। अगर स्मॉल लीग में इनको ड्रॉप करते हो लास्ट मैच का रिजल्ट देख के, तो इनको ग्रैंड लीग में मेरे हिसाब से गाइस एक मैच में जरूर कैप्टनसी का यहाँ पे गाइस कैप्टन बनाना हो सकता है। गाइस ओपन करते हुए दिखेंगे इस मैच में और काफ़ी बढ़िया पारी भी खेल दी, तो मेरे हिसाब से ये आपके लिए बेटर चॉइस रहेंगे।
बाकी यहाँ पे बात करें दोस्तों यहाँ पे इजाज हुसैन के बारे में, तो ओपन करते हुए पहले मैच में चार रन, दूसरे मैच में गए सोलह रन का पारी खेला है। तो टीम का ओपनर बल्लेबाज तो ये है ही, और जिस हिसाब से गए दूसरे मैच में वापसी किया है, हो सकता है इस मैच में भी एक बड़े पारी खेल दे। तो टीम का ओपनर बल्लेबाज ये है और यहाँ पे इमरान, ये दोनों गैस पहले मैच में ओपन किया था, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, काफ़ी बढ़िया खेल भी सकते हैं, टॉप ऑर्डर का खिलाड़ी है। तो मेरे हिसाब से चाहो तो गैस इस खिलाड़ी को ट्राई कर सकते हो ईजी। और अभी तक देखेंगे तो कैसे पे तीन खिलाड़ी स्मॉल लीग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तीनों को आप नोट कर लो। बाकी इन दोनों के साथ जाना चाहते हो तो ओनली जीएल में ट्राई करना। बाकी वही नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे माजी के बारे में, अजय माजी के बारे में। तो फोर्थ राउंड पे खेलते पहले मैच में चार रन, दूसरे मैच में गैस एक रन इन्होंने बनाए हैं। मिडिल ऑर्डर का खिलाड़ी है, अगर इनको लेना चाहते हो तो ले सकते हो। मेरे हिसाब से तो गैस इनको फिलहाल ड्रॉप करो, काफ़ी लेट बैटिंग कर रहे हैं। इनको अगर लेना चाहते हैं गैस, अगर छः जीएल का टीम बनाना चाह रहे हैं तो इनको एक टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी उमर खान के बारे में बात करेंगे, गेंदबाजी ये गैस पूरे ओवर करते हुए देखे थे, पूरे ओवर में बीस रन इन्होंने खर्च किए थे, विकेट नहीं निकाल पाए थे, लेकिन गेंदबाजी पूरे ओवर करते हुए देखे थे, काफ़ी महंगा ओवर था इनका। लेकिन आदिल राजा फिफ्थ राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में गए इन्होंने एक रन बनाए थे, पूरे ओवर के गेंदबाजी में पच्चीस रन खर्च किए थे, एक विकेट निकाले थे। दूसरे मैच में इन्होंने बाईस रन खर्च करते हुए दो विकेट चटकाए हैं। ये भी बहुत ही ज़्यादा सेफ खिलाड़ी गाइस और पूरे ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। और जिस हिसाब से गाइस इन्होंने विकेट निकाले हैं दोनों मैचेस में, आप समझ सकते हो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो बिल्कुल एज ए बॉलर आप इनको गाइस मिस नहीं कर सकते हो, बहुत ही अच्छे कैसे यहाँ पे रन दे सकते हैं, तो इनको ले सकते हो। बाकी यहाँ पे हमजा अहमद के बारे में बात करेंगे तो गैस इनको काफ़ी लेट बैटिंग मिला था, सेवेंथ नंबर पे गैस इनको भेजा गया था और तीन रन इस बंदे ने बनाया था। इनको मेरे हिसाब से फिलहाल ड्रॉप करो। लेकिन अरसलन अहमद के बारे में बात करेंगे तो फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में गैस इन्होंने दो रन बनाए थे, पूरे ओवर के गेंदबाजी में इन्होंने गैस उनतीस रन खर्च किए थे, विकेट निकाल पाए थे। दूसरे मैच में इन्होंने तीन रन बनाए हैं, यहाँ पे आठ रन खर्च किए थे, पूरे ओवर में एक विकेट निकाले हैं। टीम का फर्स्ट डाउन का खिलाड़ी है और पूरे ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इस हिसाब से अगर देखा जाए तो मेरे हिसाब से गाइस ये आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा वाइस कैप्टनसी के लिए। अगर इनको स्मॉल लीग में वाइस कैप्टनसी ट्राई करते हो तो कर सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में गाइस एक टीम में जरूर उनको कैप्टनसी का रोल देना। हो सकता है गाइस फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए आपको गाइस पे तीस पैंतीस रन भी दे दे और गाइस एक से दो विकेट भी निकाल दे, तो आपका काम हो जाएगा। बहुत ही सेफ खिलाड़ी रहेंगे, इनको आप नोट कर लो। और यही वजह है गाइस कि मैं आपको वीडियो बोलता हूं कि देखो, क्योंकि वीडियो जो है गाइस आपको इसी प्रकार का यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया जाता है जो आपके लिए काफ़ी सटीक रिजल्ट दे सकता है मैचेस में, जीएल के टीम में। वही हुसैन के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ पे हसन सिक्स राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में गाइस इन्होंने फ्लॉप था बल्लेबाजी से, लेकिन गेंदबाजी से थर्टी एट रन खर्च किया था, पूरे दो ओवर में बहुत ही महंगा ओवर था, एक विकेट निकाले थे। दूसरे मैच में गाइस इन्होंने देख सकते हो इकतीस रन खर्च किए थे, इसमें भी एक विकेट इनको मिला है। गेंदबाजी तो पूरे ओवर करेंगे ये कंफर्म है, महंगा जरूर रहा है दोनों मैचेस में, लेकिन विकेट भी गाइस एक एक विकेट निकाला इस बंदे ने। तो एज ए बॉलर ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। लेकिन बिलाल खान पहले मैच में इन्होंने छह रन खर्च करते हुए दो विकेट चटकाए थे, दूसरे मैच में इन्होंने पंद्रह रन खर्च किया था और एक विकेट निकाले थे।
टीम के ये भी गाइस बहुत ही बेहतरीन बॉलर है और अभी तक जिस प्रकार दो मैचेस में गाइस इन्होंने टोटल तीन विकेट निकाले हैं और इकोनॉमी देख सकते हो गाइस पहले मैच में पूरे दो ओवर यानी कि बारह गेंद पे इन्होंने मात्र छह रन खर्च किए थे और दो विकेट अपने नाम के थे। दूसरे मैच में थोड़ा महंगा था, पहले ओवर के मुकाबले पंद्रह रन खर्च किए थे लेकिन एक विकेट इनको मिला था। लेकिन वहीं पे मोहम्मद के बारे में बात करेंगे तो पहले मैच में टीम से इनको ड्रॉप किया गया था, दूसरे मैच में सेकंड राउंड पर खेलते हुए इनको भेजा गया था जिसमें से ये बंदा फ्लॉप रहा है। इनको अगर लेना चाहते हो तो ले सकते हो गाइस, ये आपको टॉप पे खेलते हुए दिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स SWU के टीम ने अभी तक इस सीरीज के दो मैचेस खेले थे और दोनों मैचेस को यहाँ पे गैस देखा गया है कि कौन से खिलाड़ी ने गैस ओपन किया था। सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर मैंने आपको बताया है step by step. Captaincy vice captaincy के लिए गैस मैंने यहाँ पे दो से तीन खिलाड़ी को आपको बताया है और ये दोनों दो से तीन जो कैप्टनसी के वाइस कैप्टनसी के लिए मैंने बताया गया यही आपके गैस टीम को परफेक्ट बना सकता है। तो आप थोड़ा ध्यान से देखो। चलिए दूसरी टीम की ओर आगे बढ़ेंगे, MTD के टीम के और। गाइस इस टीम ने भी अभी तक इस सीरीज के दो मैचेस खेल चुके हैं। पहले मैच अगर देखेंगे तो इनके ओपोनेंट्स टीम ने 110 रन का टारगेट सेट किया था, लेकिन MTD की टीम, ये टीम पूरी ऑल आउट हो गया था। देख सकते हो गाइस दस विकेट इनका टोटल यहाँ पे चला गया गाइस, लेकिन मात्र 50 रन ही चेज कर सके थे। लेकिन यहाँ पे अगर बात करेंगे सेकंड मैच के बारे में तो MTD की टीम ने 82 रन का टारगेट सेट किया था पूरे 10 ओवर में और गाइस इनके ओपोनेंट्स टीम ने भी गाइस इस रन को चेस कर लिया। इस टीम ने भी देखेंगे तो इस सीरीज के दो मैचेस खेल चुके हैं ओवरऑल और दोनों ही मैचेस में गाइस यहाँ पे लॉस किया है। यहाँ पे जो आपको ओपन करते हुए दिखेंगे अजीम साथी जो कि टीम का ओपनर बल्लेबाज है, पहले मैच में फिफ्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए एक विकेट इस खिलाड़ी ने निकाले थे। पूरे ओवर के गेंदबाजी में उन्होंने तेईस रन खर्च किए थे। इसमें अगर देखेंगे गाइस तो एक विकेट इनको मिला है। बहुत ही सेफ खिलाड़ी है टीम का ओपनर बल्लेबाज है। लेकिन दूसरे मैच में इनको सेकंड राउंड पे भेजा गया जिसमें से गाइस इस खिलाड़ी ने तीन रन बनाए थे और यहाँ पे अगर विकेट देखेंगे तो विकेट इनको नहीं मिला था, पूरे बीस रन खर्च किए थे पूरे ओवर में। तो ये गाइस टीम का टॉप ऑर्डर का खिलाड़ी है और अच्छी बात यह है कि आपको ये पूरे ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, इस वजह से गाइस ये आपके लिए सेफ रहेगा, ले सकते हो। लेकिन ये पटेल के बारे में बात किया जाए तो फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में एक रन बनाए थे, दूसरे मैच में फिफ्थ राउंड पे इनको भेजा गया था जिससे भी गाइस इनको एक रन मिला है। मेरे हिसाब से फिलहाल इनको ड्रॉप करो गाइस, देख सकते हो दोनों मैचेस खेला है और दोनों मैचेस में बंदा फ्लॉप रहा है। सेमुअल के बारे में बात करेंगे तो थर्ड राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में चार रन, दूसरे मैच में ओपन करते हुए थर्टी वन रन का पारी खेला है। और गाइस देख सकते हो पहले भी थोड़ा लेट बैटिंग दिया गया जिसके बाद यहाँ पे ओपन करने के लिए डायरेक्ट इनको भेजा गया जिसमें से काफ़ी बढ़िया पारी भी इन्होंने खेला है। और यही वजह है कि इस मैच में भी हो सकता है इसको गाइस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, नाइन्टी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा चांसेस है कि इस मैच में इनको ओपन करने का मौका दिया जाएगा। तो बिल्कुल इनको लेते हुए चलना है अपने टीम में। बाकी पे मुथु कमरन के बारे में बात करेंगे दोस्तों तो देख सकते हो मुथु कमरन जो कि गाइस काफी बढ़िया ये भी खिलाड़ी सिक्स राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में तो बल्लेबाजी से फ्लॉप थे, लेकिन गेंदबाजी से चौबीस रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले हैं। और यहाँ पे गाइस तीन रन खर्च किए थे दूसरे मैच में, जिसमें से गाइस इनको विकेट नहीं मिला। गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे पूरे ओवर, एज ए बॉलर अगर इस खिलाड़ी को पिक करना चाहते हो तो आप ले सकते हो। बाकी शेमल के बारे में बात करेंगे तो गाइस फोर्थ राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में तो फ्लॉप थे, दूसरे मैच में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहे हैं। तो ये खिलाड़ी मेरे हिसाब से फिलहाल ड्रॉप करो गाइस, अगर ट्राई करना चाहते हो तो जीएल में ट्राई करना, अदरवाइज यहाँ पे स्मॉल लीग के लिए कुछ खास खिलाड़ी है नहीं।
लेकिन मोहित के बारे में बात करेंगे तो फिफ्थ राउंड पे खेलते हुए गाइस इन्होंने एक रन बनाए हैं और एक ही मैचेस में इनको ट्राई किया गया था जिसमें से यह बंदा फ्लॉप था। लेकिन बात करें यंगेस्ट के बारे में तो ओपन करते हुए पहले मैच में बारह रन, दूसरे मैच में ये बंदा फ्लॉप था, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगे, टॉप पे खेलते हुए दिखेंगे, टीम का गाइस इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, ले सकते हो इस मैच में, ट्राई कर सकते हो। बाकी नजीर जो कि सेकंड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच में नौ रन बनाए थे, पूरे ओवर के गेंदबाजी में इन्होंने चौबीस रन खर्च किए थे, विकेट इनको नहीं मिला। सेकेंड डाउन का खिलाड़ी है, इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा रहेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं, देख सकते हो। दूसरे मैच उनको फर्स्ट डाउन पे भेजा गया था और इन्होंने कमाल भी कर दिखाया गया, तीस रन बनाए थे, तीस रन बनाए थे, पूरे ओवर में बीस रन खर्च किए थे, विकेट भले ही ना मिला हो, लेकिन अच्छी बात इनका ये भी है कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करते हुए दिख रहे हैं और इंपॉर्टेंट तो बिल्कुल रहने वाले गाइस, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे तो गाइस दोनों से पॉइंट्स देने के भी चांसेस है, तो बिल्कुल इनको ट्राई करो। बाकी फैजल नेम के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स तो पहले मैच में गाइस इन्होंने आठ रन खर्च किए थे, एक विकेट इनको मिला था। दूसरे मैच में उन्होंने चौदह रन खर्च किए थे, इसमें हालांकि विकेट नहीं मिला, लेकिन गेंदबाजी पूरे ओवर करते हुए दिखेंगे। एज ए बॉलर अगर लेना चाहते हो तो ले सकते हो अतिफ, जो कि पूरे ओवर में चौदह रन खर्च किए थे, विकेट नहीं मिला। और वहीं अगर बात करें दोस्तों सरुण के बारे में तो ये भी पूरे ओवर में चौदह रन खर्च किए थे, इसमें एक विकेट इनको मिला है। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे दोनों ही टीम ने जितने भी मैचेस खेले हैं सारे डिटेल्स आपके सामने, सारे प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर आपके सामने है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी चॉइस मैंने आपको बता दिया है और सारे प्लेयर को देखते हुए आपके लिए एक बेस्ट टीम तैयार किया है। तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना यार, मैं पूरी मेहनत से सारे प्लेयर्स का स्टेट्स लाते रहता हूँ। और इसी प्रकार का अगर आगे भी वीडियो चाहिए तो जल्दी से गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना गाइज, ताकि आने वाले मैचेस का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं गाइस। यहाँ पे तीन खिलाड़ी जो आपके लिए मोस्ट एंड हाई इंपॉर्टेंट विकल्प रहेंगे, जिसमें से आई अमीर जो कि टीम का ओपनर बल्लेबाज है। अगर आपने वीडियो को शुरू से देखा है, ध्यान से देखा, बिना स्किप किए, तो अभी आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि गाइस सारे प्लेयर्स का नॉलेज आपके पास होगा कि कौन सा खिलाड़ी किस ऑर्डर पर खेलते हुए दिखेंगे। आई अमीर जो कि गाइस टीम का ओपनर बल्लेबाज है, पहले मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया था और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के मामले में भी गाइस ये सबसे सुपर ऑप्शन रहेगा, क्योंकि टीम को ओपन करते हुए साथ ही साथ ये पूरे ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। इस वजह से ये तो आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस रहता ही है, तो बिल्कुल इनको ट्राई जरूर करना। बाकी अनिल के बारे में बात करेंगे तो सेकंड डाउन पे खेलते हुए दिखेंगे, जिसमें से छत्तीस रन बना है और दूसरे मैच में गए इन्होंने दो रन का पारी इन्होंने खेला है। सेकंड डाउन पे खेलते हुए दिखेंगे तो स्टेट्स इनका भी आपके सामने है। तो गाइस यहाँ पे फिलहाल तो इनको ट्राई जरूर करना है, बाकी चॉइस आपके सामने है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे गाइस तीन विकेट कीपरिंग प्लेयर के साथ जा सकते हो, इसमें से ये भी हाई इंपॉर्टेंट है। और गाइस यहाँ पे एमटीडी के टीम की तरफ से गाइस तो ये तो आपके लिए सेफ, सेफ चॉइस रहते ही हैं। मैं फिर से एक बार इनका स्टेट्स दिखाना चाहूँगा, जिसमें से गाइस ये थर्ड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच में दिखे थे, लेकिन ये बंदा फ्लॉप था, लेकिन दूसरे मैच में इनको ओपन करने का मौका मिला और यहाँ पे थर्टी वन रन का पारी खेल दिया था। और यही कारण है गाइस कि हो सकता है इस मैच में भी इनको ओपन करने का मौका मिला, जिस प्रकार इन्होंने खेला है सेकंड मैच में ओपन करते हुए। इस वजह से गाइस मैंने इनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया है।
तो इस वजह से मैं इनको फिलहाल ट्राई करूंगा, लेकिन चॉइस ये भी गलत नहीं रहेगा, अगर आप चाहो तो इनके साथ भी जा सकते हो या फिर तीनों को भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन मैंने यहाँ पे दो ही विकेट कीपिंग प्लेयर को ट्राई किया हुआ है, क्योंकि गाइस यहाँ पे ऑलराउंडर के जो खिलाड़ी है बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देने वाले हैं और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी रहेगा। इस वजह से गाइस टी टेन के मैचेस में मैं बार बार कहता हूँ कि उस खिलाड़ी को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देना जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करने के चांसेस रहता है। तो यहाँ पे जिस वजह से मैं इन दोनों को ट्राई कर रहा हूँ, आपके पास चॉइस है, आप इनके साथ भी जा सकते हो। जीएल में तो जरूर ट्राई करना। बाकी अगर यहाँ पे बात करेंगे बैटिंग सेक्शन के बारे में, तो तीन बैट्समैन को मैंने ट्राई किया हुआ है, जिसमें से एमटीडी के टीम की तरफ से ये तो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहते ही गए। हालांकि लास्ट मैच में ये बंदा फ्लॉप रहा था, लेकिन टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए दिखेंगे तो बिल्कुल इनको लेते हुए चलो। मैं फिर से गाइस इनका एक बार स्टेट्स दिखाना चाहूँगा और ये काफ़ी बढ़िया है, देख सकते हो फोर्थ राउंड पे खेलते हुए पहले मैच में दिखे थे फ्लॉप रहे थे, लेकिन दूसरे मैच में बैटिंग बॉलिंग दोनों की हैं और मात्र छः रन खर्च किए थे पूरे दो ओवर में। और यही कारण है गाइस कि इस मैच में भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेगा कि बॉलिंग इनको मिलेगा, तो जिस वजह से इनको ट्राई करते हुए चलेंगे। सी यंग का स्टेट्स काफ़ी बेटर था एमटीडी के टीम की तरफ से, इनको भी मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया था आपको। बाकी गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक और खिलाड़ी आई हुसैन जो कि एस एस डब्ल्यू के टीम की तरफ से टॉप ऑर्डर का खिलाड़ी है, और आई हुसैन जो कि काफ़ी बढ़िया खेले भी थे गाइस, और मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया भी था। एक बार फिर से इनका स्टेट दिखाना चाहूँगा जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करने वाले हैं, तो ये इंपॉर्टेंट बहुत ही ज़्यादा रहेंगे। और ये गाइस यहाँ पे देखेंगे तो ये जो गाइस इजाल हुसैन है, और इजाल हुसैन का स्टेट्स यहाँ पे ऊपर है, आप थोड़ा ध्यान से देखना, नेम पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। टीम का ओपनर बल्लेबाज है, पहले मैच में चार रन, दूसरे मैच में सोलह रन का पारी खेला है, तो टॉप पे खेलते हुए दिखेंगे, जिस वजह से ये तो इंपॉर्टेंट रहते ही हैं। बाकी ए राबी, इनका 71 परसेंट सिलेक्शन आप देख सकते हो, लेकिन स्टेट्स में एक बार फिर से दिखाऊंगा इनका, अगर आप चाहो तो आंख बंद करके भरोसा करो सिलेक्शन पे, लेकिन मेरे हिसाब से चाहो तो गैस यहाँ पे स्टेट्स के बेसिस पे टीम बनाओ, हमेशा आपका टीम अच्छा रिजल्ट करेगा। देख सकते हो दो मैचेस खेला है थर्ड डाउन पे खेलते हुए, दोनों मैचेस ये बंदा फ्लॉप रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे 71 परसेंट इनको लोगों ने लिया हुआ है, और जो कि यहाँ पे ये बैटिंग बॉलिंग करेंगे, लेकिन फिर भी ट्वेंटी सिक्स परसेंट इनका सिलेक्शन है। उम्मीद करते हैं कि जैसे वीडियो आगे बढ़ेगा तो सिलेक्शन इनका आगे बढ़ना ही है। तो फिलहाल यहाँ पे तीनों को ट्राई करते हुए चलेंगे। लेकिन अगर यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में, तो तीन ऑलराउंडर प्लेयर को मैंने लिया हुआ है, जिसमें से एम नज़ीर, ये एमटीडी के टीम की तरफ से मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया था, अगर आपको याद होगा तो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। ए राजा ये सेफ चॉइस रहने वाले हैं, इनको भी मैंने सेफ बताया था। बाकी ए साथी एमटीडी के टीम की तरफ से ये भी सेफ चॉइस रहेंगे। इन तीनों का स्टेट्स मैंने आपको वीडियो में दिखाया, अगर आपने मिस किया है तो एक बार जाओ पीछे देखो, और अगर आपको ठीक नहीं लगेगा तो आप चेंज कर सकते हो। स्टेट्स मैंने सारे प्लेयर का अपने वीडियो में देते रहता हूँ, तो आप अपने से भी हिसाब से अपने अपने जो भी गाइस आपको लग रहा है कि खिलाड़ी अच्छे खेल सकते हैं, स्टेट्स बैटिंग ऑर्डर देख के आप चेंज कर सकते हो। लेकिन बॉलिंग की बात करें, तीन बॉलर को मैंने ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया हुआ गाइस, जिसमें से गाइस यहाँ पे एफ नेम जो कि बहुत ही सेफ चॉइस रहने वाला है एमटीडी के टीम की तरफ से, ए अहमद ये सेफ चॉइस रहने वाला है। आई हुसैन ये भी पूरे भर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, अगर आप चाहो तो इनको भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन बी खान ये तो आपके लिए काफ़ी बेहतरीन चॉइस रहते हैं, दो मैचेस में अभी तक तीन विकेट निकाल चुके हैं टोटल, तो ये इंपॉर्टेंट रहते ही है। बाकी जीएल में चाहो तो आई हुसैन को ट्राई कर सकते हो, मेरे हिसाब से स्मॉल लीग में यही बेस्ट रहेंगे। मेरे हिसाब से अगर फिलहाल टीम प्रीव्यू देखा जाएगा तो कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी की बात करें तो आपके लिए गाइस I am जिस प्रकार मैंने आपको पहले कहा था कि कैप्टनसी के लिए हम लोग I am को ट्राई करेंगे और वाइस कैप्टनसी के लिए एम नाजर को ट्राई करते हुए चलेंगे। ये ऑलमोस्ट सेफ टीम है, फिर भी फाइनल टीम पे अगर कोई भी चेंज होता है फ्रेंड्स तो मैं आपको चेंज करके अपडेट करके चाहे जीएल के टीम हो चाहे स्मॉल लीग के टीम हो, मैं टीम प्रोवाइड कर दूंगा आपको टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, जल्दी से ज्वाइन कर लो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।